नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन और साथ ही साथ General Awareness की तैयारी करवाई जाती है, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। आज हम पेपर जो डिस्कस करेंगे वो है DFCCIL में Executive information technology का पेपर हुआ था 24 अगस्त 2023 को। इसमें General Awareness के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे सभी को हम डिस्कस कर लेंगे। pdf चाहिए तो आप हमारे telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और आपके पास भी देखिए किसी एग्जाम का question paper होता है तो gkaffairs25@gmail.com पे भेज सकते हैं, ताकि उसको हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। अब देखिए, ये वीडियो भी आपके लिए रामबाण साबित हो सकता है अगर मेंस का एग्जाम दे रहे हैं, क्योंकि इसमें हम सभी प्रीवियस ईयर पेपर को डिस्कस कर चुके हैं, तो इसको जरूर देख लीजिएगा। रेलवे का भी पूरा पेपर हम डिस्कस कर चुके हैं, उसको भी जरूर देख लीजिएगा, चैनल पर सभी वीडियो मिल जाएगी। और DFCCIL का देखिए 2023 में जो पेपर हुआ था उसमें 9 शिफ्ट में पेपर हुए थे, तो हम सातवां शिफ्ट यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, उसके अलावा भी हम डिस्कस कर लेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने अब आ चुका है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? तो देखिए, इस क्वेश्चन को कई तरीके से पूछे जाते हैं। तो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल अगर पूछा जाए तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी इसका सही उत्तर होगा। और पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत के प्रथम जो है गवर्नर जनरल, तो लॉर्ड माउंटबेटन होगा। स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल भी पूछा जाए तो चक्रवर्ती राजगोपालाचारी होगा। तो इस तरह से थोड़ा सा इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो करेक्ट उत्तर इसका बी होगा, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के राज्यपाल को कौन हटा सकता है? तो देखिए, राज्य के राज्यपाल को हटा सकते हैं भारत के राष्ट्रपति, क्योंकि उन्हीं के प्लीजर पे जो है काम करता है। लेकिन कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा कि राष्ट्रपति जो है प्राइम मिनिस्टर और मंत्रिपरिषद के सलाह पे ही काम करते हैं, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का यहाँ पर हाथ होता है। लेकिन हटाते कौन है? तो राष्ट्रपति हटाते हैं, तो इसको ध्यान रखिएगा। लेकिन जो आंसर की में प्रधानमंत्री दिया था, लेकिन मेरे हिसाब से गलत है, राष्ट्रपति इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि अनुच्छेद 155 और 156 के अनुसार अगर देख पाएंगे तो governor is appointed by the president, president के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं and holds office during the pleasure of the president. तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन थी? कुल मिलाकर पूछा जा रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी जिन्होंने अध्यक्षता की थी? तो यहाँ पर एनी बेसेंट होगा। एनी बेसेंट इसका सही उत्तर होगा। एनी बेसेंट ने 1917 के 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, तो इस तरह से जरूर ध्यान रखिएगा। और अगर पहली भारतीय महिला अगर पूछा जाए जो कि कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी, तो वो थी आपको सरोजनी नायडू जी, जो कि 1925 के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। तो एनी बेसेंट पहली महिला बनी थी जो कि 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी, और सरोजनी नायडू पहली भारतीय महिला बनी थी जो कि कांग्रेस की अध्यक्षता संभाली थी 1925 के, इसको ध्यान रखिएगा, कानपुर अधिवेशन की। और महात्मा गांधी 1924 का बेलगांव अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। एक बार ही महात्मा गांधी ने अध्यक्षता की है कांग्रेस की, 1924 का बेलगांव अधिवेशन, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा।
अब देखिए सरबत खालसा किस धर्म से संबंधित है? तो देखिए खालसा पंथ की स्थापना भी सिख धर्म में ही की गई है, तो सरबत खालसा जो है यहाँ पर सिख धर्म से ही संबंधित है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो सिख धर्म ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किस ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहनें कहा जाता है? तो शुक्र ग्रह इसका सही उत्तर होगा। जी हाँ, शुक्र ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहनें भी कहा जाता है, सांझ का तारा बोला जाता है, भोर का तारा बोला जाता है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो सांझ का तारा, भोर का तारा सभी जो है यहाँ पर पृथ्वी की जुड़वा बहन शुक्र को ही बोला जाता है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, यानी कि सौरो ऑफ बिहार। तो सौरो ऑफ बिहार जो बोला जाता है वो कोसी को बोला जाता है, क्योंकि कोसी जो है बिहार के जो नॉर्थ भाग होते हैं, यानी कि नॉर्थ बिहार हैं, वहाँ पर जो है यहाँ पर क्या करते हैं तो बाढ़ उत्पन्न करते हैं, तो बाढ़ उत्पन्न करते हैं, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो कोसी को बोला जाता है, तो कोसी इसका सही उत्तर हो जाएगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। और देखिए दामोदर को, दामोदर को बंगाल का शोक बोला जाता है। दामोदर को किसको शोक बोला जाता है? तो बंगाल का शोक बोला जाता है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन है कि हाल ही में स्टॉकहोम फिफ्टी प्लस फिफ्टी बैठक निम्नलिखित में से किस स्थान पर आयोजित की गई है? तो देखिए स्टॉकहोम प्लस फिफ्टी का आयोजन जो है कब किया गया? तो दो से तीन जून 2022 को किया गया। किसके द्वारा? तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा। किस उपलक्ष्य में? क्योंकि उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था, उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था United Nation conference on environment. तो इन्वायरमेंट पे जो है पहला जो है सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में। कब कहाँ पर हुआ था? तो स्टॉकहोम सम्मेलन ही उसको बोला जाता है। और उसके उपलक्ष्य में ही 50 साल देखिए पूरे हो गए हैं, उन्नीस सौ बहत्तर से 50 करिए तो 2022 होता है। तो स्टॉकहोम में ही यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा जो है इसका आयोजन किया गया था। तो करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो अर्जुन पुरस्कार दोस्तों खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है खिलाड़ियों को। तो करेक्ट उत्तर इसका डी होगा, उन्नीस सौ इकसठ से जो है दिया जाता है। तो उन्नीस सौ इकसठ से ये पुरस्कार जो है दिया जाता है, इसको भी जरूर ध्यान रख लीजिएगा। और खेलों में सर्वोच्च पुरस्कार है जो है, पहले जो है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार बोला जाता था, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू हुआ, लेकिन अब उसको ध्यानचंद जो है खेल रत्न पुरस्कार कहा जाने लगा है, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टमाटर को लाल रंग कौन देता है? तो देखिए टमाटर आप देखते होंगे तो लाल रंग होता है, तो लाल रंग किस कारण से होता है? तो लाइकोपीन के कारण से होता है। तो करेक्ट उत्तर इसका ये सही होगा, यानी कि टमाटर में लाल रंग होता है लाइकोपीन के कारण से। उसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। जी हाँ, अठारह सौ पचासी में हुई थी। उस समय जो है भारत के जो गवर्नर जनरल यानी कि वाइसराय उस समय कहा जाने लगा था अठारह सौ जो है संतावन के बाद से, तो भारत के वाइसराय थे लॉर्ड डफरिन। जी हाँ, डफर थे डफरिन, उन्हीं के समय में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। जी हाँ, ए ओ ह्यूम के द्वारा जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की गई थी। करेक्ट उत्तर इसका डी सही होगा, इसको भी जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुद्रास्फीति की गणना निम्नलिखित में से किसका उपयोग करके किया जाता है? तो देखिए किसका उपयोग किया जाता है, तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स सीपीआई का उपयोग करके किया जाता है। डब्ल्यूपीआई होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, लेकिन कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के आधार पर ही मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन की जो है कैलकुलेशंस की जाती है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाई हरोबा किस राज्य का त्यौहार है? तो लाई हरोबा दोस्तों मणिपुर का त्यौहार है। करेक्ट उत्तर इसका डी होगा, मणिपुर इसका सही उत्तर होगा, इसको जरूर ध्यान रख लीजिएगा। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में अपना प्रसिद्ध भाषण किस वर्ष दिया था? तो देखिए शिकागो में हुआ था ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे को। जी हाँ, ग्यारह सितंबर भी डेट याद रख लीजिए, अठारह सौ तिरानवे को विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था। इसमें जो है यानी कि उसका सही उत्तर होगा डी अठारह सौ तिरानवे, यानी कि ग्यारह सितंबर अठारह सौ तिरानवे को जो विश्व धर्म सम्मेलन हुआ था शिकागो शहर में, अमेरिका के शहर है। यहाँ पर विवेकानंद ने sisters and brothers of America करके जो शुरुआत की थी, तो उससे जो है ये जो है अद्भुत भाषण यहाँ पर बनी थी, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लखनऊ समझौता निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ था? तो लखनऊ समझौता हुआ था 1916 में। जी हाँ, 1916 में हुआ था। किसके किसके बीच में हुआ था? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के जो है बीच हुई थी। तो ध्यान रखिएगा 1916 में हुआ था लखनऊ समझौता जो कांग्रेस के बीच में, यानी कि आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बीच में हुई थी। तो 1916 इसका सही उत्तर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि विटामिन ए का समृद्ध स्रोत कौन सा है? तो देखिए विटामिन ए जो है गाजर में जो है मुख्य रूप से पाया जाता है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। नींबू में, आंवला में विटामिन सी पाया जाता है और जल में घुलनशील विटामिन जो है वो है बी और सी। तो बी और सी जो है जल में घुलनशील विटामिन है, जबकि वसा में है कीड़ा के ई डी ए। ध्यान रखिएगा ए डी ई और के जो है ये वसा में घुलनशील है, इसको भी जरूर ध्यान रख लीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि पंद्रह क्वेश्चन ही पूछे गए थे, सभी को हमने डिस्कस कर लिया है। बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।